Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
Hello दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका मेरे चैनल पे। जैसा कि हम जानते हैं कि जो आंदोलन है वो अब ऊंचाइयों को छू रहा है और जो कैंडिडेट्स वहाँ पे इतने कम तापमान पर वहाँ पे बैठे हैं, धरने पर बैठे हैं, तो उनका जज्बा जो है वो काबिल तारीफ़ है। कैंडिडेट्स की तरफ से सद्बुद्धि यज्ञ भी किया गया और सभी जो नेतागण हैं वो कैंडिडेट्स के समर्थन में भी आए हैं। वहाँ ना सिर्फ लड़के बल्कि लड़कियाँ भी अपने कंधे से कंधे मिलाकर आंदोलन में साथ दे रही है और ये सब काबिल तारीफ़ है कि आ, सभी कैंडिडेट्स इस मुश्किल घड़ी में, इस समय में एक दूसरे का साथ दे रहे हैं, चाहे वह वहाँ पे है या नहीं, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से हर जगह हर ज़िले से समर्थन प्राप्त है। सिर्फ एक आवाज़ पर सभी जने मिलने के लिए तैयार हैं। तो ये शो करता है कि स्टूडेंट यूनियन कितनी मजबूत और कितनी ताकतवर है। ये ये जो आ, मुद्दा है ये ना सिर्फ राजस्थान का बल्कि अब नेशनल चैनल्स पे भी पहुंच चुका है। तो नेशनल रिपोर्ट जैसे रवीश कुमार जी की रिपोर्ट भी देखी थी, तो हर तरफ से समर्थन प्राप्त हो रहा है। और जैसे कि कैंडिडेट्स सीएम साहब से भी मिल के आए थे तो उन्होंने भी अब पॉजिटिव रेस्पॉन्स दिया है कि हाँ, इसके बारे में ज़रूर कुछ न कुछ होगा। सभी नेता जो है वो समर्थन में। आज जैसे कि यूनिवर्सिटी में साढ़े ग्यारह बजे समथिंग हनुमान जी बेनीवाल साहब भी आएंगे, जिनसे कैंडिडेट्स मिले थे और उनकी तरफ से पॉजिटिव रेस्पॉन्स दिया गया था कि हाँ, मेरी तरफ से पूरा समर्थन आपको मिलेगा। तो आज जैसे कि वो वहाँ पे मिलेंगे। तो दोस्तों, ये समय जो है वो काफ़ी मुश्किल और इस तरीके का समय है जब वहाँ पे बैठे हुए कैंडिडेट्स को सपोर्ट चाहिए। हर ज़िले में बैठे हुए कैंडिडेट्स हैं वो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से अपना सहयोग कर रहे हैं, ये भी काबिल तारीफ़ है। अब इस आंदोलन का फाइनल टच है, क्योंकि वहाँ पे भारी मात्रा में जो है कैंडिडेट्स अपना समर्थन इस विरोध में दे रहे हैं और कैंडल मार्च भी निकाला गया था, जैसा कि हम जानते हैं, सद्बुद्धि यज्ञ भी किया गया था। तो सभी का सपोर्ट इस आंदोलन को मिल रहा है, ख़ास तौर से नेतागण का सपोर्ट जो है वो मिलना चाहिए था और वो भी मिल रहा है। तो अब सफलता जो है दिखाई दे रही है कि सेवेंटी परसेंट या एट्टी परसेंट काम जो है वो हो चुका है। आज जो है हनुमान जी बेनीवाल साहब किस तरीके से इसको समर्थन करते हैं या फिर सरकार क्या हरकत में आती है, सरकार क्या इसके ऊपर फैसला लेती है या क्या ध्यान देती है, वो देखने देखना चाहेंगे हम सब कि अब सरकार इसके ऊपर क्या डिसीजन लेती है। तो अभी तक तो दोस्तों जो आंदोलन रहा है वो पॉजिटिव रहा है और शांतिपूर्ण और सही ढंग से ये आंदोलन हुआ है। तो दोस्तों ये काबिल तारीफ़ है कि इतनी भयंकर सर्दी में भी वहाँ पे लोग डटे हुए हैं, कैंडिडेट्स डटे हुए हैं, उनके जज्बे को सलाम है। और हम सब यही चाहते हैं कि ये एग्ज़ाम डेट पोस्टपोन हो जाए, जैसा कि बाकी सारे कैंडिडेट्स इसके अंदर जी जान लगाकर ये आंदोलन को आगे बढ़ा रहे हैं। तो जैसा दिख रहा है कि आज हनुमान जी बेनीवाल साहब जो हैं ये साढ़े ग्यारह बजे समथिंग वहाँ आएंगे राजस्थान यूनिवर्सिटी। तो उनकी तरफ से समर्थन मिलते ही, पिछली बार भी जैसे कि उनकी तरफ से समर्थन मिला था और एग्ज़ाम डेट पोस्टपोन हो गई थी, तो इस बार भी उनकी तरफ से अच्छा समर्थन मिलेगा और एग्ज़ाम पोस्टपोन ज़रूर होगी, ऐसी आशा करते हैं। तो दोस्तों जितना अपन सहयोग कर सकते हैं उतना सहयोग करना चाहिए, क्योंकि वहाँ जो सब बैठे हुए हैं वो इसी आशा में हैं कि सबकी तरफ से सहयोग मिलेगा। तो thank you so much दोस्तों।